Acute Coronary Syndrome या ACS एक ऐसी कंडिशन है जिसमें हिर्दय की मांस्पेशियों में ब्लड फ्लो होने में रुकावट आती है जो आगे जाकर Myocardial Infection या MI का कारण बनती है MI एक बेहत खतरनाक कंडिशन है जो हिर्दय की मांस्पेशियों में ब्लड फ्लो होने की कमी की वज़य से होता है जिसे आम तोर पे हार्ट अटेक भी कहते हैं यह एक इमरजेंसी है और इसमें जान जाने का खतरा होता है हमारा हिर्दय एक मस्कुलर ओर्गन है जो शरीर के बांकी हिस्सों में ऑक्सीजन और न्यूट्रियन से भरपूर ब्लड को पंप करता है इसमें चार मुख्य चैंबर्स होते हैं राइट अट्रियम, लेफ्ट अट्रियम, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल राइट अट्रियम में बॉडी से डी ओक्सीजनेटेड ब्लड एंटर करता है और राइट वेंट्रिकल इसे फेफडो में धकेल देता है फेफडो में deoxygenated blood oxygen लेकर left ventricle में enter करता है left ventricle हिर्दय का main pumping chamber है और यह contract होकर एयोटा के जरीए शरीर के बांकी हिस्सों में oxygen से भरपूर blood pump करता है पर आपके शरीर के बांकी हिस्सों की तरह हिर्दय को भी ठीक से काम करने के लिए oxygen युक्ट blood की जरूरत होती है और इसे oxygen पहुचाने का काम करती है coronary arteries कई सारी छोटी छोटी coronary arteries एयोटा से जुड़ी हुई होती है और हिर्दय की मांसपेशियों को आवश्यक oxygen और nutrient supply करती है acute coronary syndrome में इन ही coronary arteries में blockage हो जाता है जिसकी वज़े से हिर्दय की मांसपेशियों में supply होने वाले blood में रुकावटा जाती है ऐसा अकसर atherosclerosis plaque यानि coronary arteries में fat, cholesterol या अन्य किसी चीज़ के जमा हो जाने से या coronary spasm यानि की arteries में एठन आ जाने से या फिर coronary artery dissection यानि की artery के फट जाने की वज़े से होता है atherosclerosis में fatty plaque के लगातार बढ़ने से coronary artery का gap कम हो जाता है और अगर ये plaque तूट जाता है तो blood एक जगा पर इखटा होना शुरू हो जाता है जिसे blood clot कहते हैं जिसके कारण coronary artery में blockage बन जाता है आम तोर पर blood clot हो जाने की वज़े से ही coronary artery में blockage होता है दूसरे कारण जिनके कारण coronary artery में blockage हो सकता है है coronary artery spasm जिसमें अचानक से coronary artery एट जाती है और ये drugs, smoking, थंड के मौसम या अत्याधिक तनाव के चलते हो सकता है इसके अलावा दूसरा कारण हो सकता है coronary artery dissection इस केस में artery की अंदुरूनी दिवार तूट कर अलग हो जाती है जिससे blood flow में रुकावट आ जाती है हिर्दय के किसी भी हिस्से में इस तरह की रुकावट आ जाने से वहाँ पर oxygen और nutrients नहीं पहुँच पाते हैं जिस वज़े से हिर्दय की मांस बेशिया मर जाती है इस condition को myocardial infection कहते है blocked coronary artery के कारण सीने में अचानक दर्द होना बेचैनी होना, जक्रन महसूस होना या जलन होने को angina कहते है angina पेट के उपर वाले हिस्से कंधो, बाहो, गर्दन या निचले जबडों तक पहुच सकती है इसके अलावा इस condition में सांस फूलना, चक्कर आना, पसीना आना और जी मचलना जैसे लक्षन भी देखे जा सकते हैं फैटी प्लाक के कारण जब coronary arteries काफी हद तक ब्लॉक हो जाती है तो इसे ठीक करने के लिए coronary angioplasty प्रक्रिया से blood flow को ठीक किया जाता है इस प्रक्रिया को शुरू करने के लिए सबसे पहले डॉक्टर कमर की तवचा को सुन्यो कर देता है और फिर आपकी तवचा के जरीए जांग की एक नस में सुई डालता है इसके बाद नस में सुई के जरीए एक flexible guide wire डाला जाता है और फिर सुई को निकाल कर इसकी जगह पर एक छोटी flexible tube डाली जाती है जिसे sheath कहा जाता है इसके बाद sheath के रास्ते से guide wire को हिरते तक पहुँचाया जाता है और इस guide wire के उपर से एक flexible tube जिसे catheter कहा जाता है coronary arteries तक पहुँचा दिया जाता है इस दोरान patient को थोड़ा दबाव महसूत हो सकता है लेकिन उसे दर्द नहीं होगा इसे देखने के लिए X-ray device का इस्तमाल किया जाता है जिसे fluoroscope कहते है इस point पर doctor guide wire को निकाल देता है इसके बाद doctor catheter के tip को coronary artery के अंदर डाल देता है और जाज करने के लिए artery में एक खास तरह के die को डालता है die डालने पर artery में किसी भी blockage को आसानी से देखा जा सकता है अगर काफी बड़ा blockage दिखाई पड़ता है तो doctor artery के अंदर एक guide wire को डाल देता है और wire के उपर से catheter को blockage वाली जगह पर ले जाता है catheter की tip पर एक balloon लगा होता है जिसे blockage वाली जगह पर 20 से 30 सेकेंड के लिए फुला दिया जाता है जिससे fatty plaque अंदर को दब जाता है और arteries फैल जाती है जब balloon फुला हुआ होता है तब artery पूरी तरह से block हो जाती है और patient को सीने में दर्द महसूस हो सकता है इसके बाद balloon को deflate करके बाहर निकाल लिया जाता है और साथी साथ दर्द भी चला जाता है आर्टरी के फैल जाने से blood flow में सुधार आ जाता है आर्टरी को खुला रखने के लिए metal से बनी एक mesh tube जिसे stent कहा जाता है का इस्तमाल भी किया जा सकता है डॉक्टर patient के लिए stent की सही size को चुनता है जिसे एक balloon के उपर compress करके रखा जाता है stent को उसी guide wire के जरिए आर्टरी तक ले जाया जाता है balloon को fly जाने पर balloon पर रखा stent भी खुल जाता है और अपनी जगह पर lock हो जाता है balloon वाले catheter को बाहर निकालने के बाद stent coronary artery को खुला रखने में मदद करता है और finally guide wire को भी बाहर निकाल लिया जाता है 3D animation की मदद से चीजों को समझना बहुत ही entertaining हो जाता है और लोग को concept भी बहुत आसानी से समझ में आता है और इसलिए लोग 3D animated video को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं दुस्तो बहुत समय से आप लोग की एक demand थी कि ये 3D animated videos कैसे बनाई जाती है इस पर एक course बनाया जाए और आखिरकार हम आपके लिए ये course लेकर आ चुके हैं दुस्तो अगर आपको 3D animation का एकदम zero knowledge है या थोड़ा बहुत knowledge है और आप यहाँ वहाँ content सर्च करने की बजाए कुछ काम की चीज़ सीखना चाते हैं तो आप इस course को ज़रूर जाइन कीजिए मुझे इस फील में 6 साल से भी ज्यादक experience हो चुका है और इस experience के दौरान मुझे एक बात पता चली कि आपको 3D animation बनाने के लिए पूरा software सीखने की ज़रूत नहीं है और अगर आप 3D software को पूरा A to Z सीखना शुरू कर देंगे तो आपको इसे सीखने में सालो लग सकते हैं 3D software में 70% चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका इस्तिमाल मातर 30% ही होता है और 30% चीज़ें ऐसी होती हैं जिसका इस्तिमाल 90% तक होता है इसलिए हमने इस 3D animation कोर्स में A to Z learning approach के बजाए practical approach लिया है जिसमें आप कुछ basic lessons के बाद directly project पर काम करना शुरू कर देंगे और मिरे साथ साथ step by step animation बनाएंगे और इस प्रकार आप मुझे follow करके बहुत कम समय में 3D animation बनाना सीख सकते हैं तो दूस्तो स्वागत है आपका हमारे इस 3D animation के कोर्स में